Hey guys welcome to our channel Infocus Study so आज हम चैप्टर थ्री जो कि हमारा प्राइसिंग है, उसके जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो डिस्कस करेंगे, जो इंपॉर्टेंट है और जो इजीली आप याद कर सकते हो, क्योंकि परसों पेपर है तो आपको टाइम वेस्ट नहीं करना, क्योंकि दो तीन क्वेश्चन इसमें ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है अंडरस्टैंडिंग में। ठीक है तो मैंने तीन ईजी क्वेश्चन लाए हैं जो बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं और हर पेपर में लगभग आते हैं। ठीक है सो पहला क्वेश्चन क्या हमारा होता है? मूल्य निर्धारण के तीन उद्देश्य, ठीक है? मतलब प्राइसिंग जब हम करते हैं, किसी चीज़ का प्राइस करते हैं तो उसका ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए, हम क्यों करते हैं प्राइसिंग, ठीक है? सो प्राइसिंग करने के देखो इसका आंसर दे रहा, हमारे तीन होते हैं, तीन मोटिव होते हैं मेन। पहला होता है लाभदायकता, मतलब लाभ को अधिकतम, लाभ लाभ के लिए होता है। दूसरा सेल्स के लिए होता है, विक्रय के लिए होता है। और तीसरा पॉइंट हमारा हो गया अन्य ऑब्जेक्टिव, मतलब अन्य उद्देश्य, ठीक है। सो लाभ, लाभ में क्या क्या आता है ये देख लेते हैं। देखो पहला लाभदायकता में क्या होगा, लाभ को अधिकतम करना है, ठीक है। कोई भी कंपनी क्यों चाहेगी प्राइसिंग करना या प्रोडक्ट ही क्यों बनाएगी, वो लाभ को अधिकतम करना। तो लाभदायकता से लाभ को अधिकतम करना आप रिलेट करके लिख सकते हो इजिली। दूसरा, दूसरे में भी लाभ को रिलेट कर लेना आप निवेश पर लाभ। आप जो भी निवेश करोगे, जो भी इन्वेस्टमेंट करोगे, उस पर आप रिटर्न चाहोगे, मतलब उस पर जो भी आपने पैसा लगाया है उसको वापसी तो चाहोगे ना अच्छे दर पे, तो यही है निवेश पर लाभ करना। तो ठीक है, लाभदायकता में दो पॉइंट होते हैं, लाभ को अधिकतम करना और निवेश पर लाभ, ठीक है। एक पहला तो होता है प्रॉफिट को मैक्सिमम करना और दूसरा रिटर्न इन इन्वेस्टमेंट, ठीक है। सो दोनों पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। सेकंड पे आते हैं हम विक-, विक्रय, ठीक है, सेल्स। सेल्स में क्या होता है, विक्रय दर को क्या करना, बढ़ाना, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स करना। इसीलिए हम प्राइसिंग करते हैं ना कि ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स कर सके हम, क्योंकि जितना ज़्यादा सेल्स होगी उतनी ज़्यादा हमारे क्या होगी, प्रॉफिट भी होगी, ठीक है। फिर बाजार का हिस्सा अपने, अ, कवर में लेना, ठीक है। प्राइसिंग का एक और मोटिव होता है कि बाजार का हिस्सा अपने अंदर लेना, मतलब कि आप इस हिसाब से प्राइसिंग करिए कि उ-, उस प्राइसिंग के अंदर में बाज़ार का, मतलब जो बाज़ार के क-, कस्टमर है वो आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा आए, ठीक है। जैसे नोकिया वाले, नोकिया ने किया था कि नोकिया की उस टाइम पे प्राइसिंग ऐसी होती थी कि नोकिया ने लगभग 70 से 80% तक पूरा बाज़ार मार्केट अपने अंदर ले लिया था, मतलब बाज़ार कवर अपने अंडर में ले लिया था, ठीक है। सो ये होता है बाज़ार हिस्सा, ठीक है। तो विक्रय के क्या क्या दो, विक्रय में क्या क्या चीज़ें आती है, पहला तो विक्रय को बढ़ाना, अधिकतम करना, दूसरा बाज़ार हिस्सेदारी को बढ़ाना, ठीक है। तो दो पॉइंट ये हो गए। बाकी आते हैं हम अन्य उद्देश्य में, तो इसमें क्या होते हैं हमारे, पहला होता है कीमत स्थिर, ठीक है। अ, कीमत को हम चाहते हैं कि स्थिर रखें अपने कीमत में ज़्यादा उतार चढ़ाव भी क्या होता है, दिक्कत होता है, इन्फ्लेशन के, इन्फ्लेशन को उत्पन्न करता है, ठीक है। फिर उसके बाद आता है अस्तित्व बनाए रखना। प्राइसिंग इस हिसाब से भी की जाती है कि हम ये नहीं कि प्राइसिंग ऐसी कर दे कि सेल्स तो हो रही है बट प्रॉफिट नहीं हो रहा, तो उससे कंपनी क्या हो जाएगी, एक, एक टाइम पे आके दिवालिया हो जाएगी और डूब जाएगी, तो कंपनी का कोई अस्तित्व ही नहीं बचेगा। इसलिए प्राइसिंग सोच समझ के की जाती है ताकि उसका अस्तित्व बना रहे, ठीक है। फिर एक और पॉइंट होता है इसमें प्रवेश पर रोक। प्राइसिंग से क्या होता है, ऐसी प्राइसिंग करनी चाहिए हमें कि दूसरी जो कंपनी है, दूसरी जो, अ, हमारे कंपटीशन है वो मार्केट में ना आ सके, ठीक है। तो प्राइसिंग, प्राइसिंग को का ऑब्जेक्टिव ये भी होता है कि हम प्रवेश पर रोक लगा सके दूसरी कॉम्पिटिशन्स को या दूसरी कंपनीज़ को, ठीक है। तो होप सो आपको ये तो तीन पॉइंट्स क्लियर होंगे, ठीक है। अ, कि मूल्य निर्धारण के तीन ऑब्जेक्ट क्या क्या उद्देश्य क्या होते हैं? पहला लाभदायकता, दूसरा विक्रय और तीसरा अन्य उद्देश्य। और इसमें मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया तो आप समझ गए होंगे। फिर सेकंड क्वेश्चन आता है हमारा, मूल्य निर्धारण की विधि कौन कौन सी होती है? ठीक है? सॉरी विधि नहीं है, विधि वाला क्वेश्चन मैंने शायद नहीं दिया। मूल्य निर्धारण को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से होते हैं? कौन कौन से कारक होते हैं जो मूल्य निर्धारण को प्रभावित करते हैं? ठीक है? सो ये इसके दो होते हैं, सिंपल से कारण देखो अगर तो दो होते हैं। पहला होता है इंटरनल, दूसरा एक्सटर्नल, ठीक है। कोई प्राइसिंग जो होती है किसी भी कंपनी या किसी भी उसकी, उसको दो चीज़ें इफेक्ट करते हैं, पहला तो इंटरनल, दूसरा एक्सटर्नल। इंटरनल में क्या क्या चीज़ें आती हैं देखते हैं। देखो इंटरनल में, इंटरनल में है पहला लागत आता है, क्या आता है? लागत, ठीक है। पहला होता है कॉस्ट, ठीक है, कि आप कॉस्ट इस प्रकार से रखें, मतलब हम किसी भी चीज़ का कॉस्ट इस प्रकार से रखें ताकि हमें प्रॉफिट भी हो सके। ये नहीं हमने कॉस्ट उसका रख दिया कुछ भी और उससे हमें प्रॉफिट नहीं हो रहा है, तो उसका कोई बेनिफिट ही नहीं है प्राइसिंग का, ठीक है। तो प्राइसिंग हमें सोच समझ के रखनी है, उसकी लागत के हिसाब से रखनी है कि जितने की चीज़ है उसके आसपास हम प्राइसिंग रखें। ये नहीं कि कोई चीज़ हम पाँच रुपये की बना रहे हैं सौ रुपये की बेचे, तो ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि लोग ले गए इतने पे प्राइसिंग पे इस, इस लागत पे आप बना के इतने हाई प्राइस पे बेच रहे हो तो वो कोई नहीं लेने वाला। और ये भी मत करिए कि पाँच रुपये की बना के एक रुपये बेच रहे हो जिससे आपको लॉस हो और कंपनी डूब जाए, ठीक है। तो ये आपको पहला फैक्टर क्या है, लागत। दूसरा क्या है, उद्देश्य। आपको ये देखना होगा कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। आप, आप मतलब आप नए प्रोडक्ट को ला रहे हो या आप किसी दूसरे जो पुराना प्रोडक्ट है उसी को सुधार कर रहे हो, तो आपको अपना ऑब्जेक्टिव भी देखना होगा कि प्राइसिंग की ऑब्जेक्टिव क्या होनी चाहिए आपकी, ठीक है। फिर उसके बाद आता है रणनीति, आप कौन सी रणनीति पे काम कर रहे हो, ठीक है, आ, वो देखना चाहिए आपको। रणनीति हो, देखो तो इंटरनल में हमारे तीन पॉइंट्स हो गए, क्या क्या, लागत, उद्देश्य और रणनीति, मतलब कॉस्ट हो गया, ऑब्जेक्टिव हो गया और स्ट्रेटजी होगी, ठीक है, स्ट्रेटजी, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा बाय, मतलब एक्सटर्नल कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो इफेक्ट करते हैं। पहले तो मांग, मांग के हिसाब से देखो, जैसे हम मार्केट का एग्जांपल ले, ठीक है, कोई भी चीज़ की अगर मांग ज़्यादा होती है तो उसकी प्राइस भी धीरे धीरे क्या होने लगती है, इंक्रीज होने लगती है। तो हमें प्राइसिंग भी डिमांड के हिसाब से करनी चाहिए। अब आप ऐसे प्रोडक्ट की प्राइसिंग हाई कर दोगे जिसकी मार्केट में डिमांड ही नहीं है, तो फिर तो कोई लेने वाला ही नहीं है, ठीक है। तो आपको मार्केट में डिमांड देख के करना है कि डिमांड कैसी चल रही है कैसी नहीं, उसके हिसाब से आपको प्राइसिंग करनी है। फिर प्रतियोगिता, कंपटीशन भी प्राइसिंग में एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। कैसे, मान लो आप कोई चीज़ बीस रुपए की बेच रहे हो, आपका कॉम्पिटिटर उन्नीस रुपए की बेच दे, तो लोग आपके पास नहीं आएंगे, लोग एक रुपये बचाने के लिए उसके पास चले जाएंगे। तो प्रतियोगिता भी क्या करता है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है प्राइसिंग में, ठीक है। एक्सटर्नल फैक्टर है ये दोनों, मांग, प्रतियोगिता और गवर्नमेंट और सरकार, ठीक है। सरकार भी इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। अगर सरकार टैक्स लगा दे या कुछ कर दे मतलब कोई रूल्स ले आए, ठीक है, तो वो भी आपके प्राइसिंग को क्या कर सकती है, इफेक्ट कर सकती है। तो ये इंटरनल एक्सटर्नल दो, दोनों पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे होप सो। इसके बाद आते हैं हम अपने, ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, प्राइसिंग ऑफ न्यू प्रोडक्ट, ठीक है। आप जब भी कोई नया प्रोडक्ट लाओगे तो उसका मूल्य निर्धारण कैसे करोगे, नए नए उत्पाद का मूल्य निर्धारण क्वेश्चन करके आता है। तो इसके दो मेथड होते हैं, पहला बाजार मंथन मूल्य, दूसरा बाजार पैठ मूल्य। इंग्लिश में इसको बोलते हैं स्कीमिंग प्राइस और दूसरा पेनिट्रेशन प्राइस, ठीक है। सो स्कीमिंग में क्या होता है, इसमें हम प्राइस को पहले हाई रखते हैं, फिर धीरे धीरे लो करते हैं, ठीक है। और इसमें हाई और लो करने से क्या फ़ायदा होता है, हाई पे लोग जैसे जैसे बाय करते हैं, फिर जब लोगों का इंटरेस्ट कम होने लगता है तो उसको लो करते जाते हैं, जिससे लोग उसे ख़रीदने में फिर भी इंटरेस्ट रखते हैं। फिर दूसरा मेथड क्या हो जाता है, बाजार पैठ मूल्य, जो कि पेनिट्रेशन बोलते हैं इंग्लिश में। इसमें क्या करते हैं, पहले लो रखते हैं, ठीक है, ऐसे लो रखेंगे कि लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट हो। ये ज़्यादातर नए प्रोडक्ट को लाने के लिए किया जाता है, नए प्रोडक्ट लाया जाता है तो उसका हल्का सा प्राइस लो रखा जाता है, जैसे जैसे उसकी मांग बढ़ती है तो उसके प्राइस को हाई कर दिया जाता है ताकि लोग उसे खरीदें, ठीक है। सो ये दोनों पॉइंट्स थे इसके, होप सो आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट, परिणाम छूट और नगद छूट, ये वाला कई बार क्वेश्चन आ चुका है पेपर में डिफरेंस बताने वाले में, और शॉर्ट नोट्स में भी आता है, तो आप ये कर सकते हो। देखो पहला क्या है, अधिक, देखो परिणाम छूट किस पे, छूट जो है वो किस पे दिया जाता है, अधिक वस्तु जब खरीदोगे जब दिया जाएगा, लेकिन नगद छूट में क्या होगा, जब आप भुगतान करोगे, मतलब आप आपने कोई डेट दे रखी कि मैं पंद्रह से पंद्रह तारीख को भुगतान करूँगा, लेकिन आप दस तारीख को कर दे रहे हो, तो उस पर आपको नगद छूट मिलती है, ठीक है। ये जो बुक्स होते हैं हमारे अकाउंटिंग, उसमें परिणाम छूट छूट जो होती है वो दर्ज नहीं होती, लेकिन ये जो होती है हमारी नगद छूट होती है कि, ठीक है, कैश डिस्काउंट होता है वो दर्ज होती है, ठीक है। बीजक में से घटाया जाता है परिणाम छूट को, जो बीजक होता है इनवॉइस होता है, इनवॉइस बोलते हैं इसको इंग्लिश में, इनवॉइस में से इसको डिडक्ट करते हैं, बट कैश डिस्काउंट को नहीं करते हैं, ठीक है। इसका आधार क्या होता है, बेस क्या होता है, नगद और उधार दोनों पर, मतलब ये किस पे दिया जाता है, नगद और उधार दोनों पे दे सकते हैं हम अपना परिणाम छूट, बट लेकिन नगद जो छूट होता है वो बस भुगतान पे दिया जाता है, ठीक है। ये विक्रय में संवर्धन रहता है, ठीक है, ये भुगतान से संबंध है, ठीक है। जो इसका संबंध है परिणाम छूट का, वो विक्रय से होता है, मतलब सेल्स से रिलेटेड होता है, बट जो ये होता है ये भुगतान से होता है, ठीक है। सो होप सो आपको ये वीडियो समझ में, मतलब चैप्टर क्वेश्चन जो है ये समझ में आ गए होंगे। तीन चार क्वेश्चन थे, ठीक है। एक क्वेश्चन छूट गया, उत्पाद के मूल्य निर्धारण की विधि, तो ये थोड़ा सा लेंदी है इसलिए मैंने इसको इसमें ऐड नहीं किया, ताकि आपको ये, क्योंकि कंफ्यूजिंग है ये, अगर चाहोगे तो मैं इसकी इसका आंसर मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो होप सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना for further information. Thank you so much.